राजस्थान का मौसम फिर से करवट ले रहा है। मॉनसून थोड़ा सुस्त पड़ा है, लेकिन कुछ जिलों में बारिश का सिलसिला जारी है। सोमवार की सुबह सीकर और बहरोड़ में भारी बारिश हुई, जबकि दोपहर बाद नीमकाथाना, डूंगरपुर, भीलवाड़ा और जालोर में भी झमाझम बरसात हुई। दूसरी तरफ राजधानी जयपुर में दिनभर धूप और उमस ने लोगों को पसीना-पसीना कर दिया। मौसम विभाग की माने तो इस सीजन में अब तक प्रदेश में 127 मिमी से ज्यादा बारिश हो चुकी है, जो सामान्य से 10% ज्यादा है। सोमवार को प्रदेश में सबसे अधिक तापमान जैसलमेर में 42 डिग्री दर्ज किया गया। फलौदी में 41 डिग्री, गंगानगर में 40.4 डिग्री, जोधपुर में 40.3 डिग्री, बीकानेर में 40.2 डिग्री, अजमेर में 36.4 डिग्री और कोटा में 35.5 डिग्री अधिकतम तापमान रहा। वहीं राजधानी जयपुर में दिन का तापमान 35.8 डिग्री और न्यूनतम तापमान 28.2 डिग्री दर्ज किया गया। राजस्थान के लोगों एक खुशखबरी है। मौसम विभाग के अनुसार एक नया कम दबाव का तंत्र बंगाल की खाड़ी में बनने जा रहा है। इसके प्रभाव से पूर्वी राजस्थान के कई स्थानों पर अगले 4 से 5 दिनों तक मॉनसून सक्रिय रहेगा और कोटा, उदयपुर संभाग में भारी बारिश होने की संभावना है। 17 से 18 जुलाई को बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी और कोटा, उदयपुर, अजमेर संभाग में कहीं-कहीं अति भारी बारिश हो सकती है। साथ ही 17 से 19 जुलाई के दौरान जोधपुर और बीकानेर संभाग के कई स्थानों पर भी बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी और 18 जुलाई को कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। याद रखें, मौसम की भविष्यवाणी हमेशा सटीक नहीं होती, इसलिए हमेशा तैयार रहें। local18 के लिए जयपुर से काजल मनोहर की रिपोर्ट।